अज़ मैं आपके साथ पालक पनीर की रेस्पी शेयर करूंगी तो स्टार्ट करने से पहले चैनल को सबस्क्राइब कर दीजिए और बैल आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे कि आपको मेरी वीडियो सबसे पहले देखने को मिलें तो चलिए स्टार्ट करते हैं यह मैंने ले ज़से आपके पालक का अure कर प्रतिषा में ब्ल्कुल चेरिंज नी होगा आप मीपालक अब गरंपानी से निक लकारक थन्डे बरफ के पानी में अब इससी गरंपानी में एक मुट्टी हरत अज ज़्य अज़र यह ज़़ने ब्लीन अब हमने ले ले लिए 500 ग्राम पनीर इसमें हम हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर वन टी स्पून लानुज पाउडर वन टी स्पून गरम मसाला और हाफ टी स्पून सॉल्ट एट करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब यू पनीर के पीसिस को हम तवे पर फ्राय कर लेंगे अब पालक पनीर के ग्रेवी के लिए हमने लिया हैं दो मीडियम साइज के टमाटर दो मीडियम साइज की प्यास चार्ट से पांच हरी मर्च वन टी स्पून लाल मिश पाउडर वन टी स्पून धनिया पाउडर हाफ मस्टर्ड और छाट सूह सोह निए दोलका अहरा तम हरी उ Highमिंश जाए है झाट ओर डालेंगी। अ कि आ इन आ में मुशने चीज्ज कंड जिसी हरे ड़िए आसम लिए रेट करेंगे और सबल्सपूम्ति सबेंगे. टमाटर प्यास और हाई मेच वाला पेस्ट एड़ करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे दही एड़ करेंगे और चलाते हुए भून लेंगे अब हम इसमें पालक का पेस्ट एड़ करेंगे और देड मिनिट के लिए अच्छे से चलाते हुए भून लेंगे अब हम पनीर के पीसे जट करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब लास्ट राम इसमें वन टेबल स्पून बटर एड करेंगे और यह मारा पनीर रैडी हो गया है अब मैं आपको इसको डिश आउट कर दिखाती हूं इंशाला आप सब को पसंद आएगा और पसंद पस्टोर एड़िए नगला आप सी जाइगा ऑड़ी आपनीर इड़ी आपनीर खार्म इखाती हूं इंशाल इंशाला आप ट्रेश प्राश आउट मारा मारा थैडा है आएगा और शुल्डभाती हूं गया दिखाती है